हेलो, सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ सब अच्छे हो। मैं Rohit Kumar UC live channel आपके लिए नई क्लास लेके आया हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि हमने एक Lucent Book की, तो ये जो है ये हमारे पास अट्ठाईसवां भाग है। तो इससे पहले हमने सत्ताईस भाग यहाँ पे डिस्कस कर लिए। जिन्होंने पहले की क्लासेस नहीं देखी हुई वो पहले पहले की क्लासेस देख ले ताकि उनको एक आइडिया हो जाए। आज जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो मॉडर्न इंडिया के जो मिसलेनियस जो क्वेश्चन बनते हैं, जो इम्पोर्टेंट है, हर बार पेपर में रहते हैं, तो उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ये जो सीरीज़ है ये आपको आने वाले एग्ज़ामों में काफ़ी फ़ायदा पहुँचाएगी। जैसे आपको पता है अभी एस के पेपर चल रहे हैं और जो आपका SSC CHSL का पेपर भी आने वाला है, एक दो मंथ में वो भी आ जाएगा, तो उसमें ये आपको काफ़ी फ़ायदा पहुँचाएगा। उम्मीद करूँगा कि आप हमारे साथ जुड़कर अपने आने वाले एग्ज़ाम जितने भी हैं उसकी तैयारी को कंटिन्यू करेंगे। अभी हाल ही में एसएससी जो है हमारे पास mts के जो है हमारे पास फॉर्म, तो उसको भी आप फिल कर सकते हो। जैसे आपके पास CDS का पेपर रहता है, ठीक है जी, जो हमारे पास एनडीए का पेपर रहता है, जो रेलवे के जितने भी एग्ज़ाम रहते हैं उसमें ये आपको काफ़ी फ़ायदा, और ये आपके लिए स्कोरिंग पोर्शन रहता है क्योंकि इसको करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आपको क्वेश्चन आता होगा तो आप विद इन वन सेकेंड उसका आंसर दे सकते हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करेंगे और हमारे चैनल UC LIVE को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे और वहाँ पे जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना नहीं भूलेंगे ताकि हमारे चैनल पे कोई भी नई अपडेट आती है वो शीघ्र से शीघ्र आप तक। तो आज का डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं। मैं यही कहूँगा कि मेरा आंसर बताने से पहले एक बार अपना खुद आंसर ज़रूर एनालाइज करें और ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपके इस 50 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन ठीक हुए। 50 क्वेश्चनों की सीरीज़ है तो उसमें कितने क्वेश्चन आपके ठीक हुए और आपको एक पॉजिटिव एनर्जी मिले और आपको ये पता चल जाए कि आपकी तैयारी अच्छी। तो आज का डिस्कशन हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, कहा गया है कि जो हमारे पास जैमिनी रॉय ने कला के किस क्षेत्र में अपना नाम बनाया। तो एक जो आर्टिस्ट थी जिनका नाम क्या था, जैमिनी रॉय था, उनके द्वारा उनका जो उन्होंने किस फील्ड में अपना नाम कमाया, तो वो किससे रिलेटेड थी, चित्रकार, ठीक है। वो क्या करती, करती थी, पेंटिंग करती थी, तो वो उससे रिलेटेड। ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से कौन सी कृति रविंद्रनाथ टैगोर की नहीं है। तो इसमें से जो रविंद्रनाथ टैगोर जी थे उनसे उनकी उनके द्वारा कौन सा काम नहीं किया गया है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है हमारे पास आ, कपल कुंडला, कुंडला कि कपल कुंडला जो है वो उनके उनके काम के साथ रिलेटेड नहीं है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर है। उम्मीद करूंगा कि साथ साथ में आप भी इन क्वेश्चनों को लगा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दिल्ली में केंद्रीय सचिवालय के उत्तर और दक्षिणी ब्लॉक के वास्तुकार कौन? कि जो हमारे पास दिल्ली में जो हमारे पास सेंट्रल सेक्रेटरीट है उसका जो नॉर्थ और जो हमारे पास साउथ ब्लॉक बनाया गया था, तो उन उसका जो आर्किटेक्चर था जिसके द्वारा ये बनवाया गया था, बनाया गया था, वो कौन थे? तो वो कौन थे? हर्बर्ट बेकर्स। जो हर्बर्ट बेकर्स थे उनके द्वारा जो हमारे पास सेंट्रल सेक्रेटरीट है दिल्ली में, उसका उसका जो हमारे पास ब्लॉक बनाए गए हैं, साउथ साउथ ब्लॉक और नॉर्थ ब्लॉक, तो उनके जो इंजीनियर थे, जो डिज़ाइन किया गया था वो कौन थे? तो हर्बर्ट बेकर्स जो थे वो उसके क्या थे? डिज़ाइनर थे। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका आंसर है। और ये जो बंदे हैं ये बड़े ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो हमारे पीसीएस के एग्ज़ाम रहते हैं उसमें ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया निम्नलिखित में से में से किसकी हत्या नहीं की गई थी? तो इसमें से कौन है जिनकी हत्या नहीं की गई थी? तो देखिए जो मोहम्मद महात्मा गांधी थे उनकी भी हत्या की गई थी, जो लियाकत अली खान थे उन्हें भी मारा गया था, लॉर्ड माउंटबेटन को भी मारा गया था, बट मोहम्मद अली जिन्ना की जो मृत्यु है वो किसी आ, उनको किसी के द्वारा मारा नहीं गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो है that the right answer. ठीक है, इंपॉर्टेंट है कि किसकी हत्या की, किन किन की हत्या की गई थी, तो मैंने आपको सब बता दिया। और इस ऑप्शन में किसकी हत्या नहीं की गई थी, तो जो मोहम्मद अली जिन्ना जी थे उनकी हत्या नहीं की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि हमारे पास ये सूचियाँ दी के रखी हैं और हमें बताना है कि इसमें से जो सही है वो कौन सी है। तो आपको मैंने बताया था कि जो लॉर्ड डलहौजी थे उनके द्वारा एक पॉलिसी लेके आए थे जिसे कहा गया था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी, मतलब व्यापकगत की का सिद्धांत। इसमें क्या था कि अगर किसी भी राजा की खुद की कोई संतान नहीं है तो ना तो वो किसी गोद लिए हुए बच्चे को अपनी राजगद्दी पे बिठा सकता है और ना ही अपने भाई के बेटे को राजगद्दी पे बिठा सकता है। अगर वो ऐसा करता है, अगर उसकी कोई संतान नहीं है, तो वो जो उसकी रियासत है या उसका जो राज्य है वो क्या हो जाएगा, सीधे तौर पर अंग्रेजों के अधीन हो जाएगा। तो इस पॉलिसी को लेके आए थे और इन्होंने सबसे पहले उन्नीस अठारह सौ अड़तालीस में जो सतारा जगह थी उसको अपने अधीन किया था। और जो हमारे पास लास्ट में इन्होंने 1854 में जो अपने अधीन करा था वो थे नागपुर। इसको अपने अधीन करा था, जो नागपुर था उसको अपने अधीन कर लिया था, सबसे पहले सतारा और फिर नागपुर। और 1883 में इन्होंने झांसी को अपने अधीन करा था। दूसरी पॉलिसी थी हमारे पास, मैंने आपको ये भी बताया हुआ है कि लॉर्ड बैसले कौन सी पॉलिसी लेके आए थे, सब्सिडाइजरी अलायंस लेके आए थे जिसको बोला जाता था सहायक संधि। तो इसके अनुसार क्या था कि कोई भी अगर किसी राज्य को आ, कि मतलब कोई राज्य अंग्रेजों के अधीन हो जाएगा, उस राज्य की जो रक्षा है वो ब्रिटिश सेना करेगी, सब कुछ ब्रिटिश सेना देखेगी। आपको बस क्या करना है, सालाना हमें क्या देना है, टैक्स देना, मतलब पैसा देना है। तो सबसे पहले जो इस इस जो हमारे पास सब्सिडाइजरी अलायंस था, सहायक संधि को साइन करने वाले कौन थे, जो हैदराबाद के निज़ाम थे, उनके द्वारा ये काम किया गया था।
इनके द्वारा किया गया था, हैदराबाद के निज़ामों के द्वारा ये काम किया गया था। तो पेपर में क्वेश्चन आता है कि सब्सिडाइजरी अलायंस सबसे पहले किसके द्वारा एक्सेप्ट की गई थी, तो वो कौन थे? वो कौन थे? हैदराबाद के निज़ाम थे। जो हमारे पास लॉर्ड कर्जन के द्वारा क्या लेके आए थे, वो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट लेके आए थे। कब? 1904 में। तो 1904 में इनके द्वारा ये लाया गया था। जो हमारे पास ड्यूल गवर्नमेंट ऑफ बंगाल, ये कौन लेके आए थे? रॉबर्ट क्लाइव। जो लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव थे उनके द्वारा ड्यूल गवर्नमेंट लाई गई थी। कहाँ पे? बंगाल में। और ये जो थे रॉबर्ट क्लाइव, जो बंगाल के पहले गवर्नर हुआ करते थे, जो फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल थे वो कौन थे जी? जो पहले गवर्नर ऑफ बंगाल थे वो कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव हुआ करते थे। तो अगर मैं सही सीक्वेंस देखूं तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका क्या है सही आंसर, ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास हंस दमयंती, जो हंस दमयंती नामक कृति किसकी किस किसने चित्रित की थी? तो इम्पोर्टेंट है ये हंस दमयंती नामक जो कृति है वो किसके द्वारा बनाई गई थी, इसके जो हमारे पास जो इसके इसके जो हमारे पास पेंटर थे वो कौन थे? तो राजा रवि वर्मा जो थे उनके द्वारा ये पेंटिंग बनाई गई थी। ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास हमारा जो अम, अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किसके द्वारा लिखा गया था? तो जो वंदे मातरम है उसके जो लेखक हैं वो कौन थे? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जो थे इसके क्या थे, लेखक थे। और ये जो है वंदे मातरम जो है ये कहाँ से लिया गया है कि जो हमारे पास बंकिम चटर्जी उपाध्याय की जो बुक थी, जो उनका आनंद मठ, कहाँ से लिया गया है जी? जो आनंद मठ है, आनंद मठ से इन्होंने इस चीज़ को उठाया हुआ है, किसको? वंदे मातरम को। और वंदे मातरम को सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में जब कोलकाता में किसका सेशन हो रहा था, कोलकाता में सेशन हो रहा था आईएनसी का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसमें इसको गाया गया था। इंपॉर्टेंट है तो इसको राइट डाउन कर लीजिए ऑप्शन, और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने भारतीयों के लिए एक खाली प्रतियोगिता खुली प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से भारतीय सिविल सेवा में प्रवेश करना संभव बनाया था कि भाई अब भारतीय भी क्या है जो इंडियन सिविल सर्विस है उसमें आ सकते हैं। तो ये जो सब ये जो काम किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ये काम किया गया था कि अब भारतीय भी हैं जो क्या कर सकते हैं, ये जो हमारे पास इंडियन सिविल सर्विसेज की जो परीक्षा है उसमें क्या कर सकते हैं, परीक्षा दे सकते हैं और वो भी आईसीएस बन सकते हैं, Indian civil service exam clear करके वो भी बन सकते हैं। तो ये काम किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड डलहौजी ये काम किया था। ऑप्शन बी जो है that is the right answer. Lord Dalhousie के द्वारा ही पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट बनाया गया है।
जो पहली रेलवे लाइन बिछाई गई थी बॉम्बे टू थाने, वो भी इन्हीं के द्वारा स्टार्ट की गई थी। और कब? एटीन एटी, 1853 में। जो हमारे पास टेलीग्राम जो सेवा शुरू की गई थी वो भी लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ही की गई थी। कहाँ से? आ, आ, जो हमारे पास इसकी जो शुरुआत की गई थी वो कहाँ से की थी? आगरा टू कलकत्ता। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोलकाता, बॉम्बे और मद्रास के उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी। ये जो हमारे पास कोलकाता और जो मद्रास में जो उच्चतम हाई कोर्ट खोले गए थे तो उसकी स्थापना कब की गई थी? तो उसकी स्थापना की गई थी 1865 में। ये जो एक्ट पास किया गया था, जो इंडियन काउंसिल एक्ट आया था 1886 में, उसमें ये बात कही गई थी और इ-, इनकी जो स्थापना की गई थी वो 1865 में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। अंग्रेज, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया था? ये अंग्रेजों के द्वारा जो हमारे पास अंग्रेजी भाषा है वो मीडियम होना चाहिए, मीडियम बना दिया था उसको इंस्ट्रक्शन का, उसके माध्यम से जैसे किसी को हायर एजुकेशन लेनी है तो उसको अंग्रेजी भाषा पढ़ना क्या थी, अनिवार्य थी। तो ये कब किया गया था? जो हमारे पास 1835 में, जब हमारे पास जो एक पोस्ट हुआ करती थी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, उसको चेंज कर दिया गया, क्या बना दिया गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना गया, बना दिया गया। और ये जो काम है ये कब किया गया? जब हमारे पास गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन हो हुआ करते थे, विलियम बेंटिक हुआ करते थे। कौन हुआ करते थे? विलियम बेंटिक जो है हमारे पास क्या हुआ करते थे, गवर्नर जनरल हुआ करते थे के, आ, इंडिया के। उनके टाइम में एक रिफॉर्म आया था जिसको क्या बोला गया था, मैक, मैकले मिंट रिफॉर्म के नाम से उसको जाना जाता है। जब वो कब आया था, 1835 में आया था। और उस रिफॉर्म का नाम क्या था, उस रिफॉर्म का नाम था हमारे पास मै, मैकले मिंट, मिंट रिफॉर्म, ठीक है। और वो किससे रिलेटेड था, एजुकेशन से रिलेटेड था। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस, किसके वॉइसरॉय काल में तीन राष्ट्रपति शहर, शहरों कोलकाता, मद्रास, बॉम्बे में उच्चतम न्यायालय का, उच्चतम न्यायालय अस्तित्व में आए थे? कि वो कौन थे जिनके टाइम में जो हमारे पास तीन प्रेसिडेंशियल सिटी जो थी, जो हमारे पास राष्ट्रीय शहर थे जिसमें क्या खोले गए थे, हाई कोर्ट खोले गए थे। तो उस टाइम जो वॉइसरॉय हुआ करते थे वो कौन हुआ करते थे, कहाँ पे जी, कोलकाता और मद्रास और हमारे पास बॉम्बे में क्या खोले गए थे, हाई कोर्ट खोले गए थे। तो उस टाइम जो भारत के गवर्नर जनरल हुआ, सॉरी वॉइसरॉय हुआ करते थे वो जॉन लॉरेंस हुआ। ऑप्शन नंबर सी जो है दैट इज द राइट, कि जॉन लॉरेंस क्या थे उस टाइम क्या थे, भारत के गवर्नर जनरल हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कहा गया है कि हमारे पास ये सूचियाँ देख के रखी हैं और हमें बताना है कि कौन सा बंदा किस पार्टी से संबंधित था। तो आपको पता है कि सरोजिनी नायडू कहाँ से संबंधित थी, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है इंडियन नेशनल कांग्रेस से। और ये इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्ष कब रही? 1925 में। कब रही जी? 1925 में ये क्या रही? इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्ष रही। आपको पता है कि जो हमारे पास आ, जिन्ना जो थे वो किससे संबंधित थे? मुस्लिम लीग से संबंधित थे। और मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? 1906 में हुई। और कहाँ पे हुई? ढाका में हुई। और किसके द्वारा कराई गई? तो जो आगा खान थे उनके द्वारा मुस्लिम लीग की स्थापना की गई। ठीक है जी। और इसका पहला जो सेशन हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? वो कराची में हुआ था। अब जो हिंदू महासभा है इसके जो संस्थापक थे, हिंदू महासभा के जो संस्थापक थे तो वो कौन थे? तो हिंदू महासभा के जो संस्थापक थे वो तेज जो हमारे पास इस हिंदू महासभा के जो संस्थापक थे वो कौन थे? तो वो हमारे पास आ, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था हमारे पास बी डी बी डी सावरकर। कौन थे वो? आ, हिंदू महासभा के संस्थापक कौन थे? बी डी सावरकर। और तेज बहादुर सप्रू जो थे वो कहाँ के थे? लिबरल पार्टी के। तो इसमें हमारे पास कौन सी ऑप्शन बन रही है? टू वन और हमारे पास फोर टू वन हमारे पास डी का है हमारे पास तीसरा, तो हमारे पास फोर थ्री क्या बन रही है हमारे पास टू वन फोर थ्री। ठीक है जी। तो आप यहाँ पे आई थिंक यहाँ पे कोई ऑप्शन मैच कर नहीं रही है, तो हमारे पास सही जो आंसर है वो क्या है? टू वन फोर थ्री है। तो इसका सही सीक्वेंस क्या होगा? टू वन फोर। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो तेज बहादुर सप्रू थे वो लिबरल पार्टी के सदस्य थे और जो बी डी सावरकर थे जिनके द्वारा बुक लिखी गई थी हमारी the first war of independence, जो 1857 को उन्होंने कहा था फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, तो वो किसके द्वारा लिखी गई थी? बी डी सावरकर के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है जी। तो इसका सही आंसर क्या है? Two one four three. Next question देखते हैं। जो हमारे पास संपूर्ण क्रांति की अवधारणा किसने दी थी? तो संपूर्ण क्रांति की जो हमारे पास अवधारणा जो जे जे पी नारायण थे, मतलब जयप्रकाश नारायण जो थे उनके द्वारा ये बात कही गई थी कि क्या करना है, संपूर्ण क्रांति की अवधारणा जयप्रकाश नारायण के द्वारा दी गई थी। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question चलते हैं। निम्नलिखित में से किसे भारत शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है? तो मैग्ना कार्टा जो है एजुकेशन से रिलेटेड है, तो वो किसे कहा जाता है? तो जो वुड्स डिस्पैच आया था, जो वुड्स डिस्पैच आया था कब? 1854 में आया था, जब जो भारत के जो हमारे पास गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हुआ करते थे वो लॉर्ड डलहौजी हुआ करते थे, तो उनके टाइम में ये आया था, वुड डिस्पैच आया था, जिसे मैग्ना कार्टा कहा जाता है एजुकेशन का। और वो आया कब था? 1854 में आया था। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question देखते हैं।
जो हमारे पास इसमें सीक्वेंस बताना है, हमें बोला गया है मुस्लिम लीग की जो स्थापना है वो कब की गई, 1906 में की गई। जो हमारे पास राष्ट्रीय कांग्रेस है इसकी स्थापना कब की गई, 1885 में की गई। आपको पता है कि जो हमारे पास 1885 में मतलब जो हमारे पास डी है वो सबसे पहले आएगा, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास मुस्लिम लीग बनी थी, उसके बीच में कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनी है, तो हमारे हमें पता है कि उसके बाद क्या आएगा, वन आएगा। तो सही सीक्वेंस में देखिए आपको दो भी पता होंगे तो दो निकल जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. जो हमारे पास trade union of the Congress का गठन किया गया था अठारह उन्नीस सौ तीस में, और जो हमारे पास ये जो अखिल भारतीय अनटचेबिलिटी जो लीग है इसकी स्थापना की गई थी 1932। कब की गई थी, 1932 में। तो इसका जो सही सीक्वेंस आया वो ऑप्शन नंबर डी आया। मैंने आपको यहाँ पे डेट लिख दी है, प्लीज़ इसको राइट डाउन कर लीजिए, क्योंकि अगर आपको सीधा क्वेश्चन आए कि कब बनाया गया था तो इसको 1932 में, और ट्रेड यूनियन कब बनी थी 1920 में, और इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी 1885 में, और मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी 1900। तो सीक्वेंस के अनुसार मैंने आपको लिखवा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? तो भारत के कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? सरोजनी नायडू जी को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं, भारत के निम्नलिखित में से किस वॉइसरॉय ने पहली बार चुनाव के आधार के रूप में स्थानीय स्वशासन का प्रयोग किया था? तो ऐसा कौन सा वॉइसरॉय था जिसने सबसे पहले लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के बेस पर इलेक्शन करवाए थे? तो ऐसा काम करने वाले जो वॉइसरॉय थे उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था Lord Ripon. Option number C कि लॉर्ड रिपन के द्वारा ये काम किया गया था, इसीलिए इन्हें सेल्फ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का फादर भी कहा जाता है। किसको? लॉर्ड रिपन को। और इन्हीं के द्वारा पहला 1881 में फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट भी इन्हीं के टाइम में आया था, पहला कारखाना अधिनियम भी इन्हीं के टाइम में आया था। और जो रेगुलर तरीके से हमारे पास जनसंख्या की गणना की शुरुआत की गई थी वो भी इन्हीं के टाइम में की गई थी। तो लॉर्ड रिपन के द्वारा ही जो इंडियन सिविल सर्विसेज का जो एग्ज़ाम होता है उसमें परीक्षा की आयु जो थी वो 19 वर्ष से कितनी कर दी गई थी, 21 वर्ष कर दी गई थी, कि जो मैक्सिमम एज है वो कितनी होगी, 21 वर्ष होगी। ठीक है जी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर जो हमारे पास सी है, that is the right answer. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमिलित नहीं है? इसमें से कौन सी बात जो है वो सही नहीं है? आपको पता है कि जो आनंद मठ है वो हमारे पास बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा से वहाँ से वंदे मातरम लिया गया था। जो हमारे पास poverty of unbeaten rule of India, ये भी मैंने आपको बताया बताया है, नौरोजी दादा भाई नौरोजी की बुक थी। और अनहैप्पी इंडिया ये किसकी बुक थी? लाला लाजपत राय की बुक थी। और जो हमारे पास इंडिया बीन्स फ्रीडम, तो ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी की बुक नहीं थी, ठीक है, ये बुक इनके द्वारा नहीं लिखी गई थी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है that is the right answer, that is the right answer. Next question देखते हैं। भारत के संविधान को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था, तो उनके द्वारा इसको कब अपनाया गया था? तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसको अपनाया गया था। और इसको लागू कब किया गया था? 26 जनवरी 1950 को इसको लागू किया। तो अपनाया कब गया था? छब्बीस छब्बीस नवंबर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसको सभा के द्वारा अपनाया था। ऑप्शन नंबर सी जो है that the right answer. Next question की ओर चलते हैं। कहा गया है कि नीचे सूचियां दी गई हैं और हमें उन सूचियों में बताना है कि कौन सी चीज़ कब आई। तो आपको पता है कि जो हमारे पास मोर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था, जिसको इंडियन काउंसिल एक्ट के नाम से भी जाना जाता है, तो पहली बार वहाँ पे इलेक्शन की बात कही गई। तो सेपरेट इलेक्शन की बात सी का दूसरा, अब सी का दूसरा जी एक में ही है, इसी में है। देखो एक एक का पता होगा वहाँ से भी आपका निकल जाएगा। तो ये जो हमारे पास ट्वेंटी वन है, जो ट्वेंटी हमारे पास ट्वेंटी वन का है, देखिए यहाँ पे भी है सी का दूसरा। अब हमारे पास दूसरी ऑप्शन आपको पता है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसमें क्या स्टार्ट किया था, जो हमारे पास दार्ची है, ठीक है जी, ए का क्या है जी, चौथा है। तो अब हमारे पास देखिए ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया, इसका सही हो गया। अगर आपको दो भी पता चल गए तो आप निकाल सकते हो, जैसे ए बी सी, आपको पता है ए का क्या होगा फोर, और जो आपके पास सी है उसका क्या होगा दूसरा। अब बचे बी, आपको पता है कि जो माउंट बैटन प्लान आया था उसने क्या किया था, भारत को डिवाइड किया था, पार्टीशन करी थी। तो जो हमारे पास डी का होगा वो क्या होगा, तीन। अब बचा क्या बी का, तो इंडियन गवर्नमेंट प्रोविनेंस की बात की गई थी, उनको क्या दे दी गई थी, स्वाधीनता दे दी गई थी। तो कौन सी ऑप्शन ठीक होगी, ऑप्शन नंबर डी। इसको राइट डाउन कर लीजिए, क्योंकि अभी जो पीसीएस के जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उनमें ऐसे ही क्वेश्चन आ रहे हैं। फॉलोइंग द मैच जो क्वेश्चन है वो आजकल इस ट्रेंड में जो हमारे पेपर आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि नीचे जो सूचियां हैं उसमें से फिर हमको इनको सम्मिलित करना है। तो आपको पता है कि जो कॉमन बेल जो हमारे पास जो न्यूज़पेपर था वो किसके द्वारा पब्लिश किया गया था, एनी बेसेंट के द्वारा, ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। तो बी का जी फर्स्ट होगा, तो दो में ही है बी का फर्स्ट, एक इसमें एक इसमें। अब आपको दूसरी भी बात पता होगी कि जो हमारे पास वंदे मातरम था वो किसके द्वारा किया गया था, जो हमारे पास बिपिन चंद्र पाल जो है, बिपिन चंद्र पाल के द्वारा ये लिखी गई थी। मतलब ए का क्या होगा जी, ए का तीसरा होगा। तो हमारे पास कौन सी ऑप्शन ठीक होगी, ऑप्शन नंबर जो बी है that is the right answer. तो ट्वेंटी टू का हम सेकंड। देखो अब यहाँ से देख लेते हैं ए, सी, सी और डी। तो आपको पता है कि कॉमनवेल्थ किसके, किसका पब्लिकेशन थी, तो हमारे पास आपको पता है कि जो वंदे मातरम था जो ए का था वो क्या होना चाहिए जी। अब देखिए आपको ये दो पता है तो आपके पास कौन सी ऑप्शन बन रही है, बी बन रही है। अब देखिए आपको पता है कि जो हमारे पास आ, जो सी का होगा, जो पीपल्स था वो किसके द्वारा पब्लिश किया गया था, भूपेंद्र नाथ के द्वारा। किसके द्वारा, भूपेंद्र नाथ दत्त के द्वारा इसको पब्लिश किया गया था। ऑप्शन नंबर सी का क्या है जी, दूसरा है। और युगांतर, युगांतर जो है वो लाला लाजपत राय के, युगांतर किसके द्वारा, लाला लाजपत राय के द्वारा। तो इसका क्या आ गया हमारे आंसर, ऑप्शन नंबर बी जो है दैट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, कोलकाता, मद्रास और बॉम्बे में विश्वविद्यालयों की स्थापना कब की गई? कि जो हमारे पास यूनिवर्सिटीज़ खोली गई थी कहाँ पे, बॉम्बा, बॉम्बे, मद्रास और कोलकाता में, तो ये कब खोली गई थी? तो ये कब खोली गई थी, 1857 में खोली गई थी। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the. Next question की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से जो एक बुक है जिस बुक का नाम है a passage to the India, तो ये जो बुक है ये एक फेमस बुक है जिस बुक का नाम है अ पैसेज टू इंडिया। तो इस बुक के जो लेखक हैं वो कौन है, तो ई एम फोस्टर। कौन है, ई एम फोस्टर। ये ऑप्शन नंबर डी है जो यहाँ पे आएगी, ठीक है। यहाँ पे ई ऑप्शन जो है वो नन ऑफ दीज है, तो ये अलग है, ये अलग है ऑप्शन नंबर सी। और ये जो है हमारे पास ऑप्शन डी है जिसके जो लेखक है अ पैसेज टू द इंडिया, इसके लेखक कौन है, ई एम फोस्टर जो है इसके लेखक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। जो हमारे पास शिक्षक शिक्षक दिवस किसके जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है? तो जो राधा कृष्ण सर्वपल्ली जी जो थे उनके जन्मदिन पर हम क्या मनाते हैं जी, टीचर दिवस मनाते हैं। और हर साल जो टीचर दिवस है वो कब मनाया जाता है, पाँच सितंबर। कब मनाया जाता है जी, पाँच सितंबर को क्या मनाया जाता है, टीचर दिवस मनाया जाता है, ठीक है जी। और ये भारत के दूसरे क्या थे, भारत के ये दूसरे क्या थे, राष्ट्रपति थे, ठीक है जी। दूसरे ये क्या थे, राष्ट्रपति थे। तो हमारे पास जो राधा सर, राधा राधा कृष्ण सर्वपल्ली जो थे उनके जन्मदिन पर हम क्या बनाते हैं, टीचर दिवस मनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। राष्ट्रीय कैलेंडर जो शक सावंत के पर आधारित है उसे किस वर्ष में भारत के उसमें शामिल किया गया था? तो उसको कब शामिल किया गया था, 1957 में। और इसमें क्या है, ये 78 ईसा पूर्व का है, ठीक है, जिसे हम ने हमारे जो भारत में इसको शामिल किया था, कैलेंडर में इसको शामिल किया था, तो वो कब शामिल किया गया था, सेवन में ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। हमें बताया गया है कि ये बुक्स लिखी गई थी और हमें बताना है कि इसके लेखक कौन है। तो आपको पता होगा, तो मैंने ये बुक्स करवाई हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू की जो बुक है वो कौन सी है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया है, ठीक है जी। तो आपको पता है कि बी का क्या होगा जी, फोर्थ होगा। तो बी का फोर्थ दो ऑप्शन में है, इसमें है और इसमें है। अब देखिए आपको एक बुक का और पता होगा तो आप निकाल लोगे। जो अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा जो बुक लिखी गई थी उस बुक का नाम था इंडिया विंस फ्रीडम, ठीक है। इंडिया विंस फ्रीडम के बुक के लेखक कौन है, तो सी का क्या है जी, फर्स्ट है। तो सी का यहाँ पे जो फर्स्ट है हमारे पास, यहाँ पे जो आ, हमारे पास जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, टू फोर वन थ्री। तो यहाँ पे I think ये जो ऑप्शन है वो मैच नहीं कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास आपको पता है कि बी का क्या होगा जी, फोर्थ होगा। तो ये ए आ गया, ये बी आ गया, ये आ गया सी और ये आ गया डी। तो आपको पता है, आपको पता पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखी गई है और अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा जो लिखी गई है, अब्दुल कलाम आज़ाद आज़ाद के द्वारा इंडिया विंस फ्रीडम, तो इनके द्वारा सी। तो इसमें से देखिए, इसमें से कोई भी ऐसी ऑप्शन नहीं है जो आपकी मैच कर रही है। क्लियर है जी। तो हमारे पास हमने यहाँ पे ऑप्शन बनाई है, ये ऑप्शन जो है वो गलत आगे है। तो इस ऑप्शन का सही आंसर क्या है, जो राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा जो लिखी गई थी वो इंडिया डिवाइड लिखी गई थी, ठीक है। डी का क्या है, इंडिया डिवाइड जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई थी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा लिखी गई थी। और the pathway of to the Pakistan ये लिखी गई थी चौधरा चौधरी खली कुंजमा के द्वारा लिखी गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है, सही सीक्वेंस कौन सा है, ये है। इन बुक्स को राइट डाउन कर लीजिए, ये बुक्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और हर एक पेपर में इन बुक्स से कोई ना कोई क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई थी? तो आपको पता है कि जो हमारे पास इरविन गांधी इरविन समझौता हुआ था वो 1931 में हुआ था। जो लखनऊ की संधि हुई थी वो 1916 में हुई थी। जो क्रिप्स मिशन आया था वो 1942 में आया था और जो अगस्त ऑफर आया था वो 1940 में। अब देखिए कि सबसे पहले कौन सी घटना हुई, तो लखनऊ संधि हुई थी। और जो लखनऊ समझौता हुआ था ये किसके और किसके बीच में हुआ था, इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी और जो मुस्लिम लीग थी उनके बीच में ये समझौता हुआ था, जिसको लखनऊ का समझौता या लखनऊ की संधि भी कहा जाता है। तो ये जो समझौता हुआ था इंडियन कांग्रेस के बीच में और मुस्लिम लीग के बीच में ये समझौता हुआ था 1916 में। और उस जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का वो वाला जो सेशन था जिसकी अध्यक्षता ए सी मजूमदार कर रही थी, अंबिका चौधरी मजूमदार उसकी अध्यक्षता कर रही थी। तो ऑप्शन नंबर बी जो है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने वंदे मातरम समाचार पत्र आरंभ किया था? अभी हमने पीछे ही डिस्कस किया। तो वंदे मातरम जो समाचार पत्र था वो किसके द्वारा चलाया गया था? विपिन चंद्र पाल के द्वारा उसको पब्लिश किया गया था। ऑप्शन नंबर बी जो है दैट.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो नील दर्पण का जो लेखक थे ये थे दीन बंधु मित्रा, ठीक है। नील दर्पण एक नाटक था, ठीक है जी, आ, जो हमारे पास दीन बंधु मित्रा थे उनके द्वारा स्टार्ट किया गया था। एक जो हमारे पास नील विद्रोह हुआ था 1859 और 1860 के बीच में, तो उस उसके ऊपर एक नाटक बनाया गया था। उसके जो उस के जो नाटक के जो लेखक थे वो कौन थे? दीन बंधु मित्रा थे। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question देखते हैं, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी जो शुरुआत है वह लॉर्ड लिंटन के द्वारा की गई थी। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट और जो आर्म्स आर्म्स एक्ट था कि आर्म्स एक्ट और जो हमारे पास वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है, इनकी जो शुरुआत है वो 1878 में की गई थी। इन दोनों की जो हमारे पास ये भी कब आया था, 1878 में आया था। और उस टाइम जो भारत के जो वॉइसरॉय हुआ करते थे वो कौन हुआ करते थे? तो वो हुआ करते थे लॉर्ड लिंटन हुआ करते थे। क्लियर है जी। और इन्हीं के द्वारा इन ये जो था वर्नाकुलर प्रेस, इन्हीं के द्वारा जो पहला दिल्ली दरबार भी इन्हीं के द्वारा लगाया गया था 1887 में। अब लगाया गया था 1887 में पहला दिल्ली दरबार भी इन्हीं के द्वारा लगाया गया था। और ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट क्या था कि अगर किसी भी समाचार पत्र को, अगर किसी भी प्रेस को कुछ भी लिखना है तो सबसे पहले उस जो अगर किसी को कुछ लिखना है तो उसकी एक कॉपी वॉइसरॉय के ऑफिस में जाएगी और उसके बाद वो बताएंगे कि इसको प्रिंट करना है कि नहीं करना है, तो वो डिसीजन कौन लेगा, तो ब्रिटिश सरकार लेगी, ठीक है जी। तो अब हमारे पास इसको इसको जो लॉर्ड रिपन थे उसने क्या कर दिया था, रिपील कर दिया था, इसको वापस ले लिया गया था लॉर्ड रिपन के द्वारा, जो इनके बाद आए थे, ठीक है जी, जो इनके बाद आए थे। और लॉर्ड कर्जन 1905 में थे, जो जिन्होंने बंगाल को दो भागों में विभा, विभाजित कर दिया था। जो बंगाल पार्टीशन हुई थी वो उनके टाइम में हुई थी। लॉर्ड मायो, लॉर्ड मायो कब आए थे? जब अमृतसर की संधि हुई थी। सॉरी, लॉर्ड मायो जो थे वो कब थे? 1871 में थे, जब इनके द्वारा पहला जनसंख्या गणना करवाई गई थी, परंतु वो ढंग से सक्सेस नहीं हुई थी। इसी के बाद 1881 में लॉर्ड रिपन के द्वारा करवाई गई और जो सक्सेसफुल जनगणना थी। तो इस क्वेश्चन का जो हमारे पास इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो लॉर्ड लिंटन है। ऑप्शन नंबर बी जो है that is the right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व इतिहास की झलक पुस्तक के लेखक कौन है? तो विश्व इतिहास की झलक के जो लेखक है वो कौन है? तो उसके जो लेखक है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू है। ऑप्शन नंबर बी जो है that is the right answer. कि इस बुक के जो लेखक है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आज तक साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? तो नोबेल के क्षेत्र में जिनको आ, हमारे पास क्या मिला हुआ है, अवार्ड मिला हुआ है, तो वो कौन है? तो वो है रविंद्रनाथ टैगोर जी। और इनको जो नोबेल प्राइज़ मिला था वो कब मिला था? तो 1913 में मिला था।
उन्नीस सौ तेरह में इनको लिटरेचर पे क्या दिया गया था, नोबेल प्राइज़ दिया गया था। और इनका जो लिटरेचर था उसका जो नाम था वो क्या था, गीतांजलि। ठीक है जी, गीतांजलि पे इनको क्या मिला हुआ है, नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है रविंद्रनाथ टैगोर जी को, और लिटरेचर में मिला हुआ उन्नीस सौ तेरह में। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। जब भारत को स्वतंत्रता मिली तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो कौन थे हमारे पास, एटली। एटली जो थे उस टाइम ब्रिटेन के क्या हुआ करते थे, प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। बोला गया है कि पहला भारतीय जिसको आईएएस में चयनित किया गया था, हुए थे जो जो पहले भारतीय कौन थे जो क्या बने, सिलेक्टेड हुए आईसीएस में, इंडियन भारतीय इंडियन सिविल सर्विसेज में सिलेक्ट हुए, तो उनका क्या नाम था? तो उनका नाम था सत्येंद्र नाथ टैगोर। क्या नाम था जी? सत्येंद्र नाथ टैगोर जो थे वो भारत के पहले आईसीएस ऑफिसर थे, इंडियन सिविल सर्विसेज ऑफिसर थे, जो पहली बार परीक्षा क्लियर करके आईएस आईसीएस ऑफिसर बने थे। ऑप्शन नंबर ए जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो मैंने आपको बताया था कि जो कैबिनेट मिशन है उसके जो नेतृत्व किया गया था लॉर्ड पैथिक लॉरेंस के द्वारा किया गया। ये जो कैबिनेट मिशन जो आया था ये कब आया था? 1946 में आया था। और इनके साथ दो और बंदे थे, ये दोनों के दोनों बंदे इनके साथ थे, सेटफोर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर, ये तीनों के तीनों बंदे कैबिनेट मिशन को लेके आए थे। परंतु जो उसको हेड कर रहे थे वो कौन थे? लॉर्ड पैथिक लॉरेंस जो थे उसके हेड थे। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question की ओर चलते हैं। किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने भारत में डाक टिकट की शुरुआत की थी? कि भारत में वह कौन से गवर्नर जनरल थे जिनके द्वारा डाक डाक टिकट की शुरुआत की गई? तो वो पोस्ट ऑफिस जो खोला गया था वो किसके द्वारा खोला गया था? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ही खोला गया था। तो इस क्वेश्चन का भी सही आंसर क्या हुआ? Lord Dalhousie. Option number A जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है लॉर्ड माउंटबेटन ने को मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के गवर्नर जनरल के रूप रूप में और लॉर्ड वेवेल के स्थान पर भेजा गया। बिल्कुल बात सही है। जुलाई जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटिश सरकार ने माउंटबेटन योजना के मुख्य प्रावधानों वाले अधिनियम को पारित किया। इसे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के रूप में जाना जाने लगा। बिल्कुल सही है। तो जो हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर है वह है बोथ ए एंड बी क्या है, दोनों की दोनों बातें क्या है, बिल्कुल सही है। जो लॉर्ड माउंटबेटन प्लान लेके आए थे जिसको थर्ड जून प्लान के नाम से भी जाना जाता है, थर्ड जून प्लान के नाम से भी इसको जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं।
भारत के वॉइसरॉय के रूप में लॉर्ड मिंटो की अवधि के दौरान बंगाल को दो प्रांतों में विभाजित कर दिया गया था। ये जो काम किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड मिंटो के टाइम में। तो लॉर्ड मिंटो मिंटो के टाइम में तो ये बात नहीं हुई थी, ठीक है जी। लॉर्ड मिंटो के टाइम में ये वाली बात है नहीं हुई थी। ये किसके टाइम में हुई थी? लॉर्ड कर्जन के टाइम में हुई थी। साइमन कमीशन भारत आया था जब लॉर्ड इरविन भारत के वॉइसरॉय थे, बिल्कुल बात सही। 1919 में भारत सरकार अधिनियम को मोटेगू चेम्सफोर्ड सुधार के रूप में भी जाना जाता है, ये भी मैंने आपको, तो दोनों ऑप्शन सेकंड और ऑप्शन थर्ड क्या है, बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से जो हमारे पास द कॉमन बेल जो न्यूज़पेपर था उसको किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था, उसके जो लेखक थे वो कौन थे? तो वो कौन थे? Annie Besant. Option number D जो है that is the right answer. कि एनी बेसेंट जी के द्वारा जो पेपर चलाया गया था उस पेपर का नाम क्या था? तो उस पेपर का नाम था common bell. Option number D जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। भारत में स्वतंत्रता संग्राम की जो घटनाएं हुई उस पर विचार कीजिए। तो सबसे पहले जो हमारे पास घटना हुई वो क्या हुई? बंगाल का विभाजन किया गया 1905 में। जो हमारे पास जलिया सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह हुआ 1917 में। जो हमारे पास जलियांवाला बाग जो ट्रेजेडी हुई 1919 में, 13 अप्रैल 1919। और दांडी मार्च कब हुआ? 1930। अब देखिए सबसे पहले फोर्थ है, फिर फर्स्ट है, फिर हमारे पास थर्ड है और फिर हमारे पास सेकंड। कौन सा ऑप्शन ठीक? ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. अगर आपको इसके ईयर्स पता होंगे, आपको वर्ष पता होंगे, तो आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। हमें बताना है कि जो हमारे पास व्यक्ति दिए गए हैं और हमें बताना है कि कौन से किसके साथ संबंधित है। अगर आपको पता होगा तो दांडी मार्च तो सभी को पता होगा किसके द्वारा किया गया था, महात्मा गांधी जी के द्वारा किया। तो देखिए हमारे पास ए का फोर्थ एक में ही है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। बाकी देखने की आपको जरूरत भी नहीं है, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। होम रूल जो मूवमेंट है वो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ही चलाई गई थी, इंपॉर्टेंट है, राइट डाउन कर लीजिए। जो चटगांव शस्त्रागार कांड हुआ था ये भी मैंने आपको बताया, तो इसके जो आ, जो जिनके द्वारा आंदोलन किया गया, जिनके द्वारा ये काम किया गया था वो सूर्य सेन थे। और जो कानपुर षड्यंत्र केस हुआ था वो मुजफ्फर अहमद जो थे उनके द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो हमारे पास ए, बी और सी और डी, इसका सही सीक्वेंस क्या हुआ, फोर टू वन थ्री। तो आप इसको किसी कॉपी पे राइट डाउन कर लीजिए कि क्योंकि अगर पेपर में सीधा क्वेश्चन बने तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा बंदा किसके साथ रिलेटेड था। तो कानपुर षड्यंत्र का केस जो था वो मुजफ्फर अहमद ने किया था, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है, राइट डाउन कर लीजिए। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? आपको पता है लॉर्ड बैसले सहायक गठबंधन लेके आया था, जिसको सबसे पहले किसके द्वारा एक्सेप्ट किया गया था? हैदराबाद के निज़ाम के द्वारा। लॉर्ड डलहौजी जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी लेके आए थे ये भी बताया था, जिन्हें सबसे पहले 1848 में सतारा को कैप्चर करा था और सबसे लास्ट नागपुर को 1854 में कैप्चर करा। और Lord Ripon vernacular press act लेके आए थे, नहीं जी, इन्होंने इसको ख़त्म किया था। तो इसको कौन लेके आया था? इसको कौन लेके आया था? लॉर्ड लिंटन इसको क्या लेके आए थे? इस एक्ट को लेके आए थे। मैंने आपको पीछे ही पढ़ाया है, तो राइट डाउन कर लीजिए। लॉर्ड कर्जन के द्वारा ही बंगाल विभाजन किया गया था, तो इसमें मतलब सही कौन नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर, तो मैच नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है निम्नलिखित में से सही सम्मेलन की ज्ञात कीजिए। तो महात्मा गांधी जी के द्वारा होम रूल मूवमेंट थोड़ी चलाई गई थी, ये एनी बेसेंट के द्वारा चलाई गई थी। और महात्मा गांधी के द्वारा नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट चलाई गई थी, बिल्कुल सही है। जो हमारे पास जवाहरलाल नेहरू के द्वारा खिलाफत आंदोलन चलाया गया था, नहीं जी, ये बात जो जो खिलाफत आंदोलन है वो दो अली ब्रदर्स के द्वारा चलाया गया था, एक का नाम था शौकत अली और दूसरे का नाम था मोहम्मद अली। और जो हमारे पास लाला हरदयाल जी के द्वारा हिंदुस्तान गदर पार्टी की स्थापना की गई थी, तो ये बात बिल्कुल सही है। लाला हरदयाल के द्वारा गदर पार्टी की स्थापना की गई थी कब? 1913 में। और 1913 में ये जो गदर पार्टी की स्थापना है वो कहाँ की गई थी? यूएसए में, सैन फ्रांसिस्को में इनके द्वारा स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? लाला हरदयाल के द्वारा। और डी जो है दैट इज. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र सबसे पहले प्रकाशित हुआ? तो सबसे पहले जो समाचार पत्र प्रकाशित किया गया था तो उसका क्या नाम था? बंगाली गजट, मैंने बताया था। तो बंगाली गजट जो था वो भारत का सबसे पुराना न्यूज़पेपर है जो पब्लिश किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो है that is the right answer. Next question देखते हैं। उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। जो राष्ट्रवादी गीत वंदे मा, जो मातरम है ये किसका हिस्सा है? तो वंदे मातरम हमसे हमने कहाँ से लिया हुआ है? तो आनंद मठ से लिया हुआ है। ऑप्शन नंबर डी जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उस और उस वॉइसरॉय को नीचे दिए गए कोड की सहायता से पहचान पहचान करें जिसने बयान दिया था और कब और कब मेरे विश्वास में कांग्रेस अपने पतन के लिए लड़खड़ा रही है और भारत में में रहते हुए मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा शांतिपूर्ण शांतिपूर्ण से सहायता करना है और मृत्यु। तो ये जो बात है ये किसके द्वारा कही गई थी? तो ये जो बात है ये लॉर्ड कर्जन के द्वारा कही गई। लॉर्ड कर्जन ने 1900 में राज्य के सचिवों को एक पत्र में लिखा था। तो ये बात किसके द्वारा कही गई थी? लॉर्ड कर्जन के द्वारा कही गई थी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नीचे दी गई सूचियों में हमें बताना है सही सीक्वेंस। तो आपको पता है कि होम रूल मूवमेंट किसके द्वारा चलाई गई, एनी बेसेंट, तो बी का क्या होना चाहिए, फर्स्ट इसमें भी है और इसमें। दूसरी बात आपको क्या पता होनी चाहिए कि जो हमारे पास डब्ल्यू इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो पहले प्रेसिडेंट थे वो कौन थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। तो ए का क्या होना चाहिए, फोर्थ, तो ए का इसमें भी फोर्थ है जी, इसमें भी फोर्थ है, तो ये दोनों ऑप्शन क्या है मेरे को सेम लग रही है, ठीक है जी। तो हमारे पास जो फोर्टी ए का है वो क्या है, डी, फोर्टी ए का क्या है, डी है, तो ये दोनों की दोनों ऑप्शन सेम पड़ गई हैं, ठीक है जी। आपको पता है कि जो मदन मोहन ढिंग ढिंगरिया थे वो किससे संबंधित थे, तो भारतीय राष्ट्रीय क्रांतिकारी थे, भारतीय क्रांतिकारी थे। और मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा किस पार्टी की नींव रखी गई थी, स्वराज पार्टी की नींव रखी गई थी। तो अब ये हमारे पास ऑप्शन नंबर डी जो है दैट इज द, तो आप राइट डाउन कर लीजिए कि कौन सा बंदा किससे संबंधित था, क्योंकि पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया कि हमें सही युग्म बताना है कौन सा है, तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा होम रूल मूवमेंट चलाया गया था, गलत है जी। लाला हरदयाल भारत की स्वतंत्रता के लिए यूरोप में सेना का गठन किया, बिल्कुल गलत है। राधा राजा राधाकांत देव ने सती प्रथा के अमूल्यन का विरोध किया, बिल्कुल बात इसकी क्या है, बिल्कुल जायज़ है, बिल्कुल सही बात है। 1906 में मुस्लिम लीग की जो संस्थापक थे वो सैयद अहमद खान थे, नहीं जी, कौन थे, आगा खान थे। तो आपको पता है कि ये तीनों की तीनों बातें गलत है, तो कौन सी बात सही हुई फिर, ऑप्शन नंबर सी जो है वो दैट इज द कि राजा राधाकांत देव के द्वारा जो शांति जो सती प्रथा थी उसका क्या किया गया था, विरोध किया गया था। ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सही युग्म बताइए कौन सा है। बन हस्टिंग जो थे वो प्लासी की लड़ाई में थे, क्या ये बात सही है जी? नहीं। जो हमारे पास बंगाल में बंदोबस्त स्टार्ट किया गया था, स्थायी बंदोबस्त, वो लॉर्ड क्रॉनबिल्स के द्वारा ही स्टार्ट किया गया। और लॉर्ड बैसली के द्वारा सती प्रथा नहीं ख़त्म की गई थी, इसका जो इसको जो ख़त्म किया गया था वो विलियम बेंटिक के द्वारा किया गया था अठारह सौ उनतीस में। और लॉर्ड डलहौजी के द्वारा स्थानीय सेवा शासन नहीं लेके आए थे, ये कौन लेके आया था, लॉर्ड रिपन लेके आए थे 1881 में, ठीक है जी। तो हमारे पास इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। और आज की क्लास हम यहीं पे ऑफ करते हैं। धन्यवाद।